अजमेर सद्गुरु इंटरनेशनल स्कूल स्थापना के दो वर्ष पूर्ण रचे कई कृतिमान सत्र 2024 और 25 की प्रवेश प्रक्रिया प्रारंभ। प्रवेश पर विभिन्न स्कॉलरशिप की घोषणा। सद्गुरु इंटरनेशनल नहीं सफलतापूर्वक अपने दो वर्ष पूर्ण किए। इस दौरान स्कूल ने कई कीर्तिमान स्थापित किए। स्कूल प्रबंधन ने इस मौके पर विभिन्न स्कॉलरशिप की घोषणा की है। स्कूल में अगले 2024 सत्र 2025 के लिए प्रवेश प्रक्रिया प्रारंभ। प्रधानाचार्य जी के मिश्रा ने विभिन्न स्कॉलरशिप की घोषणा की, जो कि इस प्रकार सत्र 2024-25 में प्रथम नव प्रवेश पर पच्चीस हजार प्रवेश शुल्क, वार्षिक शुल्क और वार्षिक गतिविधि शुल्क इक्यावन से सौ प्रवेश पर बीस हजार प्रवेश शुल्क, वार्षिक शुल्क और एक सौ एक से एक सौ पचास तक पंद्रह हजार प्रवेश शुल्क, वार्षिक शुल्क तथा एक सौ इक्यावन से दो सौ प्रवेश पर दस हजार रुपये का लाभ दिया जाएगा। जिला स्तरीय खेलकूद विजेता प्रथम तीन को पच्चीस प्रतिशत, राज्य स्तरीय भागीदारी पर पैंतीस प्रतिशत, राज्य स्तरीय विजेता को पचास प्रतिशत, राष्ट्रीय स्तर की भागीदारी पर पचहत्तर प्रतिशत, राष्ट्रीय स्तर के विजेता को सत्रह प्रतिशत, अंतर्राष्ट्रीय स्तर की भागीदारी पर छात्र प्रतिशत स्कॉलरशिप के साथ इक्यावन हजार का पुरस्कार, अंतर्राष्ट्रीय स्तर के विजेता कॉल छात्र प्रतिशत स्कॉलरशिप के साथ एक लाख रुपए प्रस्ताव किया जाएगा। छात्रवृत्ति परीक्षा आयोजित की जाएगी, जिसका लाभ छुट्टी कक्षा से ऊपर के छात्रों को मिलेगा। साथ ही सुरक्षा बल से संबंधित छात्रों के लिए लगातार तीन वर्षों तक ट्यूशन शुल्क पर बीस प्रतिशत का तथा सदगुरु लिटिल स्टार स्कूल के विद्यार्थियों के लिए प्रवेश शुल्क माफ तथा लगातार तीन वर्षों तक ट्यूशन शुल्क पर पंद्रह प्रतिशत की छूट दी जाएगी। सदगुरु इंटरनेशनल स्कूल ने अजमेर को किए वादे को पूरा किया। विद्यालय निदेशक राजा डी थारवानी ने बताया कि सदगुरु इंटरनेशनल स्कूल ने जो वादे किए पूरे किए। विद्यार्थियों के खेलकूद, साहित्य, कला व शैक्षणिक विकास की जो कार्य करेंगे, हमारे स्कूल में छात्रों की शैक्षिकी विकास सा विशेषणिक गतिविधियों पर भी बहुत ध्यान दिया जाएगा। इसके अतिरिक्त मानसिक, भावनात्मक, व्यावसायिक विकास, इन तीनों स्तंभों से जोड़कर एक ऐसी शिक्षण पद्धति का प्रवेश किया जा रहा है जो नवीन शिक्षा पद्धति के अनुरूप है। उसी के परिणाम स्वरूप 25 मार्च को स्कूल में पद्म विभूषण एवं ओलंपिक पदक विजेता मुक्केबाजी मैरी कॉम ने आगाज थे ऑडिटोरियम we sports arena का उद्घाटन किया। यहां पर tennis, basketball, football, hockey, badminton, Janmashtami, boxing, swimming pool, cricket, table tennis, shooting आदि सभी खेलों कोर्ट ग्राउंड में कम्प्लेक्स है, जिनके प्रशिक्षण के लिए प्रशिक्षित कोच अपनी सेवाएं दे रहे हैं। इसी खेल सभा घर में कई जिला स्तरीय, राज्य स्तरीय सीबीएसई की खेल प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। 16 दिसंबर we to बीस दिसंबर को विद्यालय द्वारा प्री प्राइमरी व सेकेंडरी वर्ग के वार्षिक उत्सव का आयोजन होगा। दो वर्ष के कार्यकाल में सबसे महत्वपूर्ण अभिभावकों का प्रेम विश्वास हासिल किया। इस मौके पर एडमिनिस्ट्रेटर देशबंधु दाधीच व एच आर ख्याति अरोरा भी उपस्थित थे।
Uh, really, it's a proud moment for me and my management team and my school team, SIS team, that we are entering into our third session 24-25 with flying colors. हमें अजमेर की जनता का, न सिर्फ अजमेर, अजमेर, पुष्कर, नसीराबाद, किशनगढ़, पीसांगन और आसपास के काफ़ी क्षेत्रों के पेरेंट्स का प्यार, विश्वास मिला कि इन दो सालों में हमने जो अजमेर के पेरेंट्स को जो वादा किया था कि आपके हीरोज़ को हम चैम्पियन बनाएंगे, मीडिया के थ्रू मैं ये शहर की जनता को बताना चाहता हूँ कि within last very short span of two years हमने लगभग लगभग सत्तर से ज़्यादा मेडल्स स्टूडेंट्स ने हमारे स्कूल ने जीते हैं। और सबसे बड़ी खुशी की बात जो मैंने इंटरनेशनल लेवल पे देखा है और जो हमारे chairman sir Anil Chandirani ji and vice chairman sir Prakash Lalchandani ji ने ये सपना देखा था कि यार सिर्फ एजुकेशन नहीं होनी चाहिए, ऑल राउंड डेवलपमेंट होना चाहिए। बच्चा पढ़ाई में भी अच्छा हो, स्पोर्ट्स में भी मजबूत हो, खेलो इंडिया है, देन वो बाकी एक्टिविटीज़ में भी हो, परफॉर्मिंग आर्ट्स में भी हो। आप देखिए आज डांस भी बहुत अच्छा करते हैं यहाँ के बच्चे, सिंगिंग बहुत अच्छा है, अवार्ड्स लेके आ रहे हैं। तो जो सपना पाँच साल पहले दुबई में अजमेर की जनता के लिए जो देखा था, अजमेर के पेरेंट्स को लिए देखा था, क्योंकि being director of the school मैं आप ही के बीच में पला बड़ा हूँ, I am born and brought up here itself, तो मुझे पता है कि अजमेर के पेरेंट्स को क्या चाहिए। हर पेरेंट्स का ये सपना होता है कि मेरा बच्चा अच्छे स्कूल में पढ़े, रीज़नेबल फीस हो, वो हर एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करे, और हमने वो कोशिश की है। हमने न सिर्फ इंटरनेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर दिया है, लकीली प्रिंसिपल सर के अंडर में इतनी अच्छी टीम है, वो हर बच्चे पे इतना ध्यान देते हैं और इतने तरीके से वो कॉम्बो बनाया हुआ है उन्होंने, एजुकेशन का, स्पोर्ट्स का और परफॉर्मिंग आर्ट्स का, कि हर बच्चा निखर के आ रहा है, चैंपियन बन रहा है। और इसमें बहुत बड़ा हाथ जॉइंट सेक्रेटरी भूमिका थरवानी का है, जो हर फील्ड में पिन पॉइंट पे रहते हैं कि इसको ऐसे करना है, ऐसे करना है। और अजमेर के पेरेंट्स को मैं ये विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि जिस तरीके से।